देखो जिन जिन लोग के पास एक अच्छी खासे स्कॉर्ड होती है उनके लिए CS में रैंक पुश करना तो काफी ज़दा इजी हो जाता है उनके पास एक स्कॉर्ड नहीं होती है जो लोग रैंडम प्लेयर्स के साथ खेलते हैं उनके लिए यह चीज थोड़ी मुश्किल हो देंगे इस वीडियो को बनाने से पहले मैंने रैंक्न प्लेयर्स के साथ ग्रेंड मेस्टर पहुच जाते हैं नंके एस लिए करते हैं क्योंकि रैंडम है प्लेयर्स हमारी से argument करने लगे तो हमारा focus game पे नहीं होता है और फिर हम उस match को काफी बार हार जाते हैं तो इससे अचा आप starting में ही उनको mute कर दो जिससे कि आपको कोई भी disturbance नहीं होगा अब अपना पूरा focus game पे लगा के काफी असाने से अधिकतर matches जित सकते हो अब अगर आपको अपने random teammates को बताना है कि सामने बंदा है या फिर मेरे को follow करो यहाँ पे मत जाओ तो इन सारे cause के लिए voice command यूज कर सकते हैं अब second tip में देखो जब भी मेरे match में milk around आता है न तो अगर मेरा round इससे start हो रहा है न तो मैं जल्दी से भागते हूँ यहाँ पे wall के पास आ जाता हूँ फिर यहाँ पे चेक करता हूँ कि wooden block के पास बंदा है या नहीं जब यहाँ पे कोई बंदा नहीं होता है न तो मैं अंदर के side आके यहाँ उपर के side आपको जो gap दिख रहे न उस gap से मैं फिक दीता हूँ जब यहाँ से मैं grenade करता हूँ न तो opposite side में wooden block के पास जो भी इनमेज होते है न वो काफी ज़दा damage या फिर नौक हो जाते हैं फिर इसके बद मैं जल्दी से रश करके उनको नौक या फिनिश कर दीता हूँ तो आप भी मिलके round में इस trick का यूज कर सकते हैं अब अगर आप चाहो तो active skill में A124 करेक्टर का भी use कर सकते हो अगर आप starting में A124 करेक्टर का use करके उनके skill को block कर देते हो तो जिस जिस enemy का skill block हो अबगा मुको की वज़े से उन सारे enemies के उपर tag आ जाएगा जिससे कि उनका location आपके सारी teammates को पता चल जाएगा फिर आप चाह खागते हो यहां फिर बीच में आ जाना हैं फिर जिस तरह से मैंने दो गलवांस लगा है उसी तरह से आपको एक की ओपर एक फिर जाना है पिर ऑप अपने 후़ी ऑपर झोपर आपा झांशान करो अधर नदर आचान करों और नहीं उनको पता नहीं चे लगा कि कहा से मुझे पड़ रहा है अगर वो आपको spot करके damage भी दे जेते ना तो उसका भी solution है यहापे आपको यहापे थोड़ा आगे आके ना अंदर के साथ घुश जाना है यहाँ पर जो आप अंदर आ जाओगे ना तो आप पूरी तरह से safe रहोगे आपको किसी भी tap का damage नहीं पड़ेगा तो इस hidden place करना आपको जरूर से use करना है अब hidden places related में आपको कुछ mistakes कि बार बतायता हूँ जो कि आप लोग अकसर करते हो और जिसके वज़े से आप काफी बार मर भी जाते हो जब यहाँ पर अगर आप टायर से चटके घर के उपर जाते हो ना तो आपको ना सामने जो भी enemy होग करना आपको हमेशा उसी के साथ रहना है वो अगर रश कर रहा है तो आपको उसके साथ रश करना है अगर वो होल बन दोस्त भी बन जाए आप अपना एक परमेनिन स्कौट skill देखो Orion character ना आपको किसी भी type की damage से बचा दीता है चाहिए वो enemy से damage हो गया zone से damage हो गया फिर grenade से damage हो गया और Orion की मदद से आप sonya character को काफी आसाने से tackle कर सकते हो जैसे ही आपका anime का sonya character active होता है तो आपको हाँ पे Orion बन जाना है जिसके वो तो काफी आसाने से knock हो जाएगा लास्ट में Orion के वज़े से आप 1v2, 1v3 या फिर only 4 situation को भी काफी आसाने से handle कर सकते हो अब passive characters की बात करें तो मेगिवल, Sonya, Moko या फिर Hayato का use कर सकते हो और अगर आप इस combination का use करें ना तो आपको pet में ज़रूर से Otero pet को लिके खेलना है Otero pet की वज़े से जब आप कोई भी healing item यूज़ करते है ना तो आपका जितना भी HP recover होता है ना उसका 55% आपको EP भी मिल जाता है तो आज मैं बताऊंगा 1X bet के बारे में जो बहुत ज़दा trusted website है यह सिर्फ इंडिया में ही नहीं बलकि और भी 135 countries में work करती है यहाँ पे आपको first deposit पे यह welcome bonus 33,000 का bonus मिलेगा और यहाँ पे आप किसी भी sports पे प्रेडिट करके पैसे earn कर सकते हैं और जो जीते हुए पैसे हैं उसे अब 2 minute में अपने bank account में transfer करा सकते हो या फिर phone पे, Google पे, PTM के थ्रू without any tax and commission के withdraw कर सकते हो और सिर्फ इतना यह नहीं यहाँ आपको more than 3000 live casino games भी मिलेगा तो देर किस बात की है link आपको comment box और bio में मिल जाएगा जल्दी जल्दी जाओ download करो next bet को and use my promo player 23 जिससे आपको मिलेगा 42,900 का bonus अब 7.30 में देखो जब भी आप random players के साथ खेलती हो ना तो आपको कभी भी सबसे आगे rush नहीं करना है आपको हमेशा किसी ना किसी teammate के पीछे रहना है अगर आप किसी teammate के पीछे रहोगे तो आपर आप ज़्यादा safe रहोगे अगर आप सबसे आगे रहते हैं तो हाँ पर आपके knock होने की chances ज़्यादा रहेंगे और randoms का तो देखो कोई भी भरोसा नहीं होता है कि वो आपको cover देंगे या नहीं देंगे करता रहेगा तो उसे आपको सबसे पहले finish कर देना है फिर finish करने के साथ ही आपको जल्दी से अपना position change करके किसी दूसरे cover के पास चले जाना है फिर वहां से अगर आप किसी enemy को knock करते हैं तो फिर से आपको जल्दी से position change करके किसी और दूसरे cover के पास चला जाना है अगर आप अपना position change करते रहेंगे न तो इनमेस काफी ज़दा confused हो जाएंगे अब 930 में मैं आपको कुछ ऐसे rounds बतायता हूँ जहाँ पर आप starting में ही काफी असानी से flank करके इनमेस को finish कर सकते हूँ तो सबसे पहले round है museum museum में देखो एनमेस ना usually सामने से अंदर जाते हैं तो हैं पर आपको सीधे अंदर जाने की वज़ाए left या right side से rotation लेके एनमेस के पास जाना है फिर पीछे से जाके उनको आप काफी असाने से मार सकते हो इनमेस को पीछे से flank करके मार सकते हो और फार्म डोपिया में भी आप बाहर की साइड से rotation लेते हुए उनको पीछे से जाके मार सकते हो अगर आपको जल्दी से right side से भागते हुए हाप गराज के पास होते हुए हाप पी पिलर के पास आ जाना है फिर पिलर के पास जो आप आज आओगे ना तो सामने वाले पिलर के पास अगर कोई बंदा होता है तो उन्हें आप नेड से finish कर सकते हो जैसे कि मैंने यहाप एक बंदे को knock किया है और इसके बाद देखो containers के पास भी काफी सारे enemies होते हैं अपने time को काफी अची तरह से manage कर पाओगे आप पढ़ाय भी कर पाओगे और प्रैंक पुष भी कर पाओगे जब आप रोज 8 या 10 स्टार का प्लस कर लेते हो ना तो उसके बाद आपको ज़्यादा matches नहीं खिलने है अगर आपका लगतार 2-3 match minus हो जाता है ना तो उसके बाद भी आपको game नहीं खिलनी है कई बाद दिखो जब हमारा लगतार minus हो जाता है ना तो हमारे अंदर ego आजाती है कि मुझे इसको plus करना ही करना है अगर आप दिन में थोड़ी नॉर्मन लॉबी आती है रात के compared अगर आप दिन में rank push करोगे ना तो आपके लिए rank push करना थोड़ा easy हो जाएगा आप ज़्यादा से ज़्यादा matches जीत पाओगे तो यही था आज की वीडियो के लिए अगर आप अपने लिए एक best character commission ढूंड रहे ना तो आप left वाली वीडियो को देख सकते हो उसमें मैंने अभी के time के 5 सबसे ज़दा बढ़िया character commissions बता हैं तो आपको आपके roll के सबसे एक अच्छा सा character commission मिल जाएगा अगर आपको गनेट्स की tips and tricks की वीडियो देखनी है तो आप right वाली वीडियो को क्लिक करके देख सकते हो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे एक लाख जरू कर देना अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इसे subscribe कर देना तो तब तक लिबाबाय मिलते हैं एक और वीडियो में